दोस्तों, अगर आप निफ्टी या बैंक निफ्टी में ट्रेडिंग करते हैं तो इस वीडियो को आप कंप्लीट देखिए, क्योंकि इस वीडियो में आपको hammer candle के बारे में बताऊंगा। hammer candle कब पास होता है और कब फेल होता है, कब हमें उसे ट्रेड करना चाहिए, कब ट्रेड को एग्जीक्यूट करना चाहिए, ठीक है। जो आपको बताऊंगा उसको आप चाहे तो बैक टेस्ट कर सकते हैं। अच्छा, कोई भी स्ट्रेटेजी आप देखें यूट्यूब के थ्रू, ठीक है, तो आप उसको हंड्रेड टाइम यानी सौ ट्रेड उसका बैक टेस्ट कीजिए, उसके बाद नाइन्टी ट्रेड फ्रंट टेस्ट कीजिए छोटे लॉट से, अपने रिस्क के हिसाब से, तब आपका कॉन्फिडेंस बन जाएगा। अगर आप फ्रंट बैक टेस्ट करोगे तो कॉन्फिडेंस थोड़ा थोड़ा बनेगा, फिर फ्रंट टेस्ट करोगे डर डर के, ठीक है, लेकिन रूल के साथ करना है तो आपका कॉन्फिडेंस बन जाएगा। अगर 90 ट्रेड आपने किया और वो सक्सेस सक्सेसफुल हुआ, जो कि अधिकतर हो जा होता है, ठीक है, तो आपका कॉन्फिडेंस बनेगा। और जब कॉन्फिडेंस बनेगा तो आपका पैसा बनेगा, क्योंकि मार्केट में कॉन्फिडेंस ही पैसा बना कर देता है। और कॉन्फिडेंस तभी आता है अपने एक्सपीरियंस से, जब खुद आप ट्रेड एग्जीक्यूट करते हो। छोटे छोटे लॉट लेकर जब आप ट्रेड कर लोगे सत्तर अस्सी ट्रेड, तो अपने आप कॉन्फिडेंस आ जाएगा, ठीक है। तो आप बहुत से लोग कहते हैं सिर्फ स्ट्रेटेजी बता दो, डायरेक्ट वो स्ट्रेटेजी पर जंप करने को सोचते हैं। अगर आप सिर्फ स्ट्रेटेजी पर जंप करोगे, रूल नहीं समझोगे उसके पीछे का, तो सिंपल सा मतलब है, आपको तो पता है ना कि hammer बनता है तो डाउन ट्रेंड के बाद hammer बनता है तो मार्केट ऊपर जाती है, ठीक है, बुलिश होती है, लेकिन नहीं होती, फेल हो जाता है hammer. तो सिर्फ आपको स्ट्रेटेजी से मतलब नहीं है, उसके साथ जो रूल बताए जाते हैं उस रूल को भी आप ध्यान से समझा करो, ठीक है। आपके यहाँ पर स्क्रीन रिकॉर्डिंग चलती रहेगी, लैपटॉप पर हम समझाते हैं आपको। देखिए, बैक टेस्ट करना जरूरी है, बैक टेस्ट भी आप कर सकते हैं, लैपटॉप की स्क्रीन यहाँ पर लगी हुई है। देखिए रूल क्या है, रूल सिंपल सा, बहुत ज़्यादा रूल नहीं है, सिर्फ दो तीन रूल है, तीन रूल है, ठीक है। पहला रूल तो हमने आपको बता दिया, बैक टेस्ट करना है, फ्रंट टेस्ट करना है, अपने रिस्क के हिसाब से करना है, सौ ट्रेड और नाइन्टी ट्रेड, सौ ट्रेड बैक टेस्ट, नाइन्टी फ्रंट। उस रूल देखिए, hammer आप कैंडल तो पहचानते ही होंगे, ये हम अज्यूम कर रहे हैं, फिर भी आपको बता देते हैं जो नए हैं मार्केट में नहीं जानते। hammer इन द सेंस हथौड़ा, हथौड़े की तरह वो दिखती है इसलिए उसको hammer कहा जाता है, हथौड़ा कैंडल आप कह सकते हैं। सिंपल इस तरीके से कुछ बनती है, ठीक है, इस तरीके से बनेगी। और आपको दिखा देता हूँ, ये देख लीजिए, ये ये इस टाइप की बनी हुई है, जैसे ये वाली कैंडल, ये कैंडल आप जो देख रहे हैं ये हथौड़ा है, ठीक है, इस तरीके से बनेगी, ऐसे रहती है। और यहाँ पर जो इसकी बॉडी रहती है, कैंडल की बॉडी तो आप जानते ही होंगे, इस तरीके से बनेगी, ठीक है। और ये जो बॉडी है, इसकी जो ये पूंछ रहती है, शेडो रहती है, विग रहती है, ये बॉडी से कम से कम डबल होनी चाहिए, ट्रिपल रहे तो बहुत ज़्यादा अच्छा रहता है, ठीक है। तो ये होती है hammer candle. अब hammer candle आप जानते, जान गए, समझ गए, ठीक है, जो नए लोग थे उनको भी पता लग गया, हमने आपको लाइव भी दिखा दिया है hammer candle के बारे में। अच्छा, अब hammer candle ट्रेड कब करनी है उसकी कंडीशन समझ लीजिए। देखो, hammer candle को ना ट्रेड आपको तब करना है, यहाँ पर ये कैंडल ले लेता हूँ मैं। पहली कंडीशन, आपको hammer मान लीजिए डाउन ट्रेंड के बाद, ठीक है, ट्रेड करना है, ये तो आपको पता है, लेकिन कंडीशन ये है कि प्रीवियस डे की क्लोजिंग, ठीक है, प्रीवियस डे की क्लोजिंग आपको ध्यान रखनी है। जब भी hammer तो बहुत जगह बनता है, अभी आप बैक टेस्ट हम आपके सामने लाइव टेस्ट करेंगे तो आप देखेंगे उसमें कि कहाँ कहाँ पास हुआ, कहाँ कहाँ फेल हुआ, ठीक है। तो जब भी hammer प्रीवियस डे की क्लोजिंग के पास बने, मान लीजिए मार्केट गैप अप ओपनिंग हुई, ठीक है, यहाँ पर क्लोजिंग हुई मार्केट की और यहाँ मार्केट ओपन हुई, फिर यहाँ से यहाँ आई, अब यहाँ कहीं आसपास, इसके आसपास जब hammer बनेगी तो यहाँ हम ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे, और ठीक है, और जो स्टॉप लॉस रहेगा वो hammer की विग का 10 पॉइंट नीचे स्टॉप लॉस रहेगा, ठीक है, और यहाँ से आप ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे। अभी आपको बस यही रूल है सिंपल, ठीक है, प्रीवियस डे की क्लोजिंग। अच्छा, दूसरा आप यहाँ पर अगर कोई सपोर्ट सपोर्ट है, ठीक है, प्रीवियस डे के पास सपोर्ट रहेगा या कोई ट्रेंड लाइन का सपोर्ट है, ट्रेंड लाइन का सपोर्ट है तो भी आप hammer को ट्रेड करेंगे सपोर्ट पर जब बनेगा, रेजिस्टेंस पर बने या बीच में बने, कहीं भी बने, उससे हमें मतलब नहीं है। हमारा मतलब सिर्फ इससे है कि प्रीवियस डे की क्लोजिंग के पास अगर बनता है तो बहुत अच्छा वर्क करता है hammer, ठीक है। अभी आप बैक टेस्ट करके हम यहाँ दो चार बैक टेस्ट आपको दिखा देते हैं, बाकी आप खुद करेंगे। पेपर, पेपर और पेन ले लीजिए, लिखना शुरू कीजिए भाई साहब, लिखोगे नहीं तो मार्केट में पैसा नहीं बनेगा, ठीक है। देखिए अब यहाँ पर ये वाला hammer, देखिए ये प्रीवियस डे की क्लोजिंग है और ये hammer टाइप की कैंडल बनी, ठीक है, इसको हमने ट्रेड किया, लेकिन इसको हमने ये ई एम ए लगा रखा है, ये आज की, आज का ही है ना, ये पाँच अप्रैल, ये आज का ही है। इसको मैंने ट्रेड किया था, देखिए इसको हमने यहाँ पर ई एम ए लगाया हुआ है, five E M A, five E M A पर हमने इसको ट्रेड किया था, इस ट्रेड को एग्जीक्यूट किया था, यहाँ पर पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पर किया, ठीक, ठीक है, पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम लगा हुआ है और यहाँ पर हमने एंट्री ली थी, यहाँ पर यहाँ एंट्री ली और ये देखिए कितना बड़ा मूव, मूव गया, ठीक है। लेकिन हम यहाँ एग्जिट कर गए थे इसके आसपास, इस वाली कैंडल पे एग्जिट कर गए थे। ये कैंडल हमारी, ये कैंडल बाद में बनी, लेकिन बाद में बनता रहे, कुछ भी बनता रहे उससे मतलब नहीं है। ये डे हाई के पास पहुंच के यहाँ से थोड़ा सा वापस हो रहा था तो यहाँ पर हम एग्जिट कर गए। ये ट्रेड पाँच अप्रैल की है, ये हमने ट्रेड किया था, ठीक है, five E M A, five E M A की हमने वीडियो ब-, बनाई हुई है साथ में आपको, और ये भी बताया हुआ कि कब कब ट्रेड करना है, कैसे कैसे ट्रेड करना है प्रॉपर। तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से देख लीजिएगा अगर आप इसको ट्रेड एग्जीक्यूट करना चाहें। और यहाँ डबल कंफर्मेशन थी, एक तो रेजिस्टेंस के पास थे हम, फाइव ई एम ए भी वर्क कर रही थी और प्लस में hammer टाइप की कैंडल थी, तो इसलिए हमने यहाँ पर एंट्री ले ली थी, ठीक है। जब मल्टीपल कंफर्मेशन होती है तो थोड़ा कॉन्फिडेंस बना रहता है। उसके बाद देखिए बैक टेस्ट करके आपको दिखाता हूँ थोड़ा सा, यहाँ पर आप देखते चलिए hammer कहाँ बना है। यहाँ hammer तो कोई नहीं है, और देखते हैं और देखते देखते चलिए, इसको ई एम ए को हटा देते हैं ज़रा, ई एम ए को हटा देते हैं और यहाँ पर अब देखते हैं hammer कहाँ बनेगा, और थोड़ा सा ताकि वर्क करे, और इसको थोड़ा जूम करके देखते हैं, थोड़ा सा माइनस कर दूँ इसको थोड़ा इस तरीके से ताकि दिखे, क्लियर कट दिखे।
ये देखिए ये hammer बना है। अब ये hammer यहाँ पर बना है, ये hammer फेल हुआ है, ठीक है। ये रेड कैंडल का भी hammer है, ये भी आपका hammer फेल हुआ है। अब ये देखेंगे पहले कि प्रीवियस डे के पास है कि नहीं है, तभी तो मानेंगे फेल हुआ पास हुआ। प्रीवियस डे की क्लोजिंग ये है, यहाँ पर नहीं है, तो ये हम, हम हमारे से मतलब ही नहीं है, वो hammer कहीं भी बनता रहे, हमें मतलब नहीं है। प्रीवियस डे की क्लोजिंग यहाँ है, अब यहाँ कहीं अगर hammer बने, ठीक है, इस इस क्लोजिंग के आसपास, तो यहाँ हमें hammer ट्रेड करेंगे। ये देखिए बना, ये hammer जैसी कैंडल है और ये बिल्कुल एग्जैक्ट पॉइंट देखिए, अगर आप देख पा रहे हो, ठीक है, अगर आपको क्लियर कट दिख रहा है, आपको यहाँ लाइन लगा कर दिखाता हूँ। ये प्रीवियस डे की क्लोजिंग हो गई दस तीस ये है ना, हाँ, यहाँ पर क्लोजिंग हुई हमारी यहाँ, और ये देखिए यहाँ पर क्लोजिंग हुई और ये hammer बना है, तो ये hammer हम ट्रेड करेंगे। अब ये hammer आप देख रहे हैं यहाँ पर बना ये, ठीक है, ये hammer आपका बना और ये hammer वर्क किया, ठीक है। यहाँ देखिए ये hammer बना और आपको दिखाता हूँ यहाँ पर, ये ये hammer टाइप की कैंडल बनी और यहाँ से देखिए मार्केट 15 मिनट के टाइम फ्रेम पर कितना अच्छा मूव करके गई है। आप चाहे तो इसको 5 मिनट पे भी कर सकते हैं, अधिकतर जो हमें पसंद है, हमारा मतलब फेवरेट नंबर कह सकते हैं 15 है, इसलिए हम 15 मिनट के टाइम फ्रेम पर ही यूज़ करते हैं और प्रैक्टिस भी अधिकतर उसी की रहती है, तो इसलिए 5 मिनट में हमने देखा है, कोशिश की है, 5 मिनट में हम सिर्फ पुट साइड की पोजीशन बनाते हैं, बाइंग साइड की 5 मिनट में हम नहीं बनाते क्योंकि हमें शूट नहीं करता, हमें ऐसा लगता है, क्योंकि एक्सपीरियंस हुआ है, कई बार फेल हुआ है, ठीक है। उसके बाद देखिए ये क्लोजिंग के पास hammer बना। अब यहाँ पर देखते हैं, ये प्रीवियस डे की क्लोजिंग है और ये hammer बना है, तो ये hammer हम ट्रेड करेंगे। ये रेड कलर में है ना जो, इसको हमने ट्रेड किया, यहाँ पर गई मार्केट गई, ये हमारा एसएल होगा और एसएल हिट नहीं हुआ है और मार्केट यहाँ तक गई है। साइडवेज मार्केट थी फिर भी एसएल नहीं कटा है। क्यों? क्योंकि एस हमारा जो आपको शायद ना पता लगा हो, लाइन लगा कर दिखाता हूँ, ये प्रीवियस डे की क्लोजिंग है और इसके पास ये वाला hammer बना है, यहाँ हमारा ट्रेड एग्जीक्यूट हुआ है, ठीक है। जब hammer का हाई ब्रेक हुआ, hammer के ये हमारा यहाँ पर एसएल है और यहाँ पर देख लीजिए आप, ये मार्केट क्लोज हो गई है साइडवेज में, लेकिन हमारा एसएल हिट नहीं हुआ है, तो आप profit में ही रहेंगे। यहाँ से एंट्री आपकी है और यहाँ से 100-150 पॉइंट जो भी मिला है आपको मिलेगा, ठीक है। उसके बाद और दिखाता हूँ आपको, और देखिए बैक टेस्ट कीजिए, ये मार्केट की क्लोजिंग, यहाँ कोई hammer नहीं बनी है, ये दूसरी कैंडल है, इसको अलग तरीके से देखिए। और भी candel stick के पैटर्न अगर आप जानना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं तो कमेंट करके बताइएगा। इस वीडियो पे अगर 100 लाइक they दोगे ना तो candel stick के पैटर्न आपको बता दूंगा। देखिए पैटर्न तो आपको पता लग जाते हैं, लेकिन कहाँ पे एग्जीक्यूट करना है ये नहीं पता लगता। अब आप कहोगे hammer हर जगह, अरे भाई इंतजार करो, मार्केट इंतजार का पैसा देता है। जब इंतजार करोगे, जब आपका सेटअप बने तभी ट्रेड करो, ना बने तो मत करो, कोई दिक्कत नहीं है। 3-4 सेटअप रहेंगे ना, कोई ना कोई सेटअप बन ही जाएगा आपका।
ठीक है, यहाँ देखिए ये hammer टाइप की hammer है, अब ये क्लोजिंग है, ये क्लोजिंग के पास बना, देखिए ये हमारी पिछले प्रीवियस डे की क्लोजिंग है और ये hammer बना है, ठीक है, यहाँ पर। और ये ये वाला hammer भी है, इससे दस पॉइंट नीचे अगर एसएल रखेंगे तो भी नहीं है, ये hammer नहीं है, डोजी टाइप है, ये है hammer. और यहाँ हमारी हाई ब्रेक होने पे एंट्री है, उसके बाद देखिए मूव आपको यहाँ से मिला, अच्छा मूव मिला, ठीक है। तो चीज़ों को समझिए, ये hammer रेड hammer है, लेकिन देखें ये हमारे प्रीवियस डे के पास है या नहीं है, नहीं है, प्रीवियस डे हमारा यहाँ है, इससे इस hammer से हमें मतलब नहीं है, ठीक है। इस hammer को कब ट्रेड कर सकते हैं हम, जब ये किसी सपोर्ट के पास हो। अब यहाँ सपोर्ट जो है, सपोर्ट भी नहीं है, ये hammer छूट जाएगा आपसे, कोई मतलब नहीं है। मूव आपको दिख रहा है कि यहाँ मिला है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, छूट रहा है, छूटने दीजिए। उसके बाद और देखते हैं यहाँ पर, देखिए ट्रेंड लाइन के सपोर्ट पे भी आप ट्रेड कर सकते हो। अभी वो भी एग्जांपल अगर मिल गया तो आपको समझा दूंगा। आप कहोगे बने हुए चार्ट, यहाँ कोई hammer नहीं बन रहा है, ये छोटा सा बना है प्रीवियस डे के पास, तो ये हमें छोटा सा profit हुआ है, फिर मार्केट क्लोज हो गई है क्लोजिंग के टाइम। और जब आपको पता है जब क्लोजिंग के टाइम कितना अच्छा मूव मिलता है, अगर एकदम से दो तीन कैंडलें ग्रीन ग्रीन मिल गई हैं तो ये वाला आप देख रहे हो, आपको दिखाता हूँ, कहीं शायद ना पता लग रहा हो, ये वाला ये मूव हमने अगर कैप्चर किया तो अच्छा profit बना है, साइडवेज मार्केट है फिर भी profit निकला है। उसके बाद देखते हैं और देखते हैं, देखिए बैक टेस्ट करना जितना आप कहो उतना बैक टेस्ट करवा सकता हूँ, लेकिन हमारे बैक टेस्ट करने से क्या होगा, अभी तो चार्ट बने हुए हैं, अभी तो सारी चीज़ें आपको अच्छी लग रही हैं, ठीक है, लेकिन असली मज़ा तो तब है ना जब लाइव मार्केट में ट्रेड करो, और लाइव मार्केट में ट्रेड होगा कॉन्फिडेंस से, और कॉन्फिडेंस बनेगा प्रैक्टिस से, और प्रैक्टिस आप कर पाओगे छोटे लॉट से, छोटे छोटे ट्रेड लगोगे, आपको बता ही दिया मैंने। बस सिंपल आप समझ लीजिए, आपको ये क्लोजिंग का तो बता ही दिया, और सपोर्ट वाला एक एग्जांपल कहीं मिल जाता तो बहुत अच्छा होता कि सपोर्ट के पास मार्केट ट्रेंड लाइन का सपोर्ट ले ले रही हो या सपोर्ट बन रहा हो, ऐसे सिंपल सपोर्ट बन रहा हो। और hammer कहाँ है, ये hammer है, ये देखिए ये प्रीवियस डे की क्लोजिंग और ये hammer, और देखिए कितना बढ़िया मूव कैप्चर हुआ है। देखिए ये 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 देखिए ना, ध्यान दीजिए, ध्यान दीजिए, कहाँ ध्यान देना है, ये देखिए ये पेंसिल आई नहीं, ये देखिए ये प्रीवियस डे की क्लोजिंग और ये hammer, ये एंट्री और मूव देखिए फिर यहाँ से देख रहे हो लगातार कितना बड़ा मूव कैप्चर हुआ। तो हर जगह hammer ट्रेड करोगे तो फेल हो जाएगा, ट्रैप हो जाएगा, ठीक है, ट्रैप हो जाओगे। तो ट्रैपिंग से बचना है तो प्रीवियस डे की क्लोजिंग पे या ट्रेंड लाइन के सपोर्ट पे। ट्रेंड लाइन के सपोर्ट का एग्जांपल अभी मिला नहीं है, तो कोई दिक्कत नहीं है, मिल जाएगा, आप बैक टेस्ट करोगे तो मिल जाएगा, ठीक है। और हमने देखा हुआ है ट्रेंड लाइन के सपोर्ट पे भी हैमर वर्क करता है। उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, जानकारी समझ आ गई होगी, ठीक है। कोई सवाल है तो वीडियो के नीचे कमेंट कीजिए, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर ज़रूर किया कीजिए, ठीक है, जो लोग ट्रेडिंग कर रहे हैं ताकि वो भी सीख पाएँ और पैसा लॉस करने से बचाएं। अच्छा, अगर छोटे लॉस की स्ट्रेटेजी आपको देखनी है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल, लिंक मिल जाएगा आपको, उसमें बहुत छोटा दस बीस रुपये का एसएल है और तीस चालीस रुपये का one is to one, one is to three, eight तक भी टारगेट जाता है, लेकिन आपका स्टॉप लॉस बहुत छोटा रहेगा। मार्केट में जब नया ट्रेडर आता है तो उसका स्टॉप लॉस बहुत मिनिमम होना चाहिए, ठीक है। तो हम भाई पैसा कम देंगे, स्टॉप लॉस हम कम देंगे, टारगेट जितना मिलता है ठीक है, लेकिन स्टॉप लॉस हमारे हाथ में होता है, टारगेट हमारे हाथ में नहीं होता, टारगेट मार्केट के हाथ में होता है, ठीक है। तो आप उस वीडियो को चेकआउट ज़रूर कीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।